जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे माँ दुर्गा के चौथे स्वरूप माँ कुष्मांडा के बारे में कि किस तरह से हम माँ कुष्मांडा को प्रसन्न कर सकते हैं और माँ कुष्मांडा की पूजा की संपूर्ण विधि क्या है और माँ कुष्मांडा की पूजा करते समय आपको किस रंग के कपड़े पहनने चाहिए और माता को कौन सा भोग पसंद है और उन्हें कौन सा फूल चढ़ाना चाहिए। और साथ ही साथ हम इस वीडियो में जानेंगे माँ कुष्मांडा के मंत्र और कथा के बारे में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा का व्रत और पूजा की जाती है। कुष्मांडा माता ने अपनी मुस्कान से ब्रह्मांड की रचना की थी, इसीलिए इन्हें सृष्टि की आदि शक्ति के रूप में भी जाना जाता है। कुष्मांडा माता का रूप बेहद ही शांत, सौम्य और मोहक माना जाता है। इनकी आठ भुजाएं हैं, इसलिए इन्हें अष्टभुजा कहते हैं। इनके सात हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष, बाण, कमल, पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है और आठवें हाथ में सभी सिद्धियों और निधियों को देने वाली जाप की माला है। कुष्मांडा माता शेर पर सवारी करती हैं। माता के पूजन से भक्तों के समस्त प्रकार के कष्ट, रोग, शोक, संतापों का अंत हो जाता है तथा दीर्घायु एवं यश की भी प्राप्ति होती है। आपको बता दें कि दुर्गा सप्तशती के अनुसार देवी कुष्मांडा इस चराचर जगत की अधिष्ठात्री हैं। जब सृष्टि की रचना नहीं हुई थी उस समय अंधकार का साम्राज्य था, तब देवी कुष्मांडा द्वारा ब्रह्मांड का जन्म होता है। अतः ये देवी कुष्मांडा के रूप में विख्यात हुई। इस देवी का निवास सूर्यमंडल के मध्य में है और यह सूर्यमंडल को अपने संकेत से नियंत्रित रखती हैं। दोस्तों, नवरात्र के चौथे दिन माता कुष्मांडा की सभी प्रकार से विधिवत पूजा अर्चना करनी चाहिए। इस दिन भी सर्वप्रथम कलश की पूजा करनी चाहिए, फिर सभी देवी देवताओं की पूजा करनी चाहिए। तत्पश्चात एक लकड़ी की चौकी पर स्वच्छ वस्त्र बिछाकर माता कुष्मांडा की प्रतिमा स्थापित करें और इस दिन पूजा में बैठने के लिए हरे रंग का आसन का प्रयोग करना चाहिए और आप स्वयं नारंगी या रॉयल ब्लू, ग्रे या भूरे रंग के वस्त्र पहन सकते हैं। और इसके बाद माता को जल, फूल, रोली, अक्षत आदि अर्पित करें और माता कुष्मांडा की पूजा में चमेली का फूल का प्रयोग करना चाहिए। और नवरात्र के चौथे दिन माँ कुष्मांडा को मालपुए का भोग लगाना चाहिए और फिर किसी ब्राह्मण को दान भी करना चाहिए। इससे हर प्रकार के विघ्न दूर हो जाते हैं।
इसके बाद धूप दीप जलाकर माँ की आरती करें और माँ कुष्मांडा के मंत्र या देवी सर्वभूतेषु माँ कुष्मांडा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें और फिर अपनी मनोकामना माँ कुष्मांडा से बोलें। माता रानी आपकी हर इच्छा पूरी करेंगी और माँ कुष्मांडा की पूजा से व्यक्ति को भय से मुक्ति मिलती है और व्यक्ति जीवन में खूब तरक्की करता है। तो बोलो माँ कुष्मांडा की जय। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।